वा तो गाइज यहां से देखिए गैल्री से हमारा व्यूँ और वो देखिए सामने किन और की पहाड़िया जल शीवला जल हमारे साथ हुझ यह देखिए हमारी किटी जो हमारे साथ जा रही है आर शीवला EPA सामने सड़क देख रहे हो यह जाती है हाट्टू पीक की तरफ और यहां पर मिलेगी हमें स्नो थोड़ीच ज्यादा बीच में प्लैक आइज है क्योंकि यह देखो शीशा बन पर खार है यह शीशा बन हो जो ऐसा बहुत दिक्कत है यहां पर मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया मेरा दिल कहीं दूर पहाड़ों में खो गया सो गाइज फाइनली हमारी स्नो राइड आज हो चुकी है स्टार्ट सो गाइज वेलकम बैक तो मैं चैनल इस अधिया साइनिंग इन तो आज डेट है 12 दिसंबर 2020 और मैं हूँ अभी शिमला कालका हाइवे पे अभी हम निकले है पंचकुला से रात को बहुत जाता बारिश होती रही हर टाइम भारिश ही बारिश हमारी आज स्नो राइड शाट रात को पूरी राज यहां बारिश चलती रही है टब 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 हमें लग रहा था हमारी राइड शायद आज पॉसीवल हो ना पाए क्योंगी आज सा शनी बार और हमें जाना था अर्ली मॉनिंग एक्चुली बढ़ हम अल्यटी बहुत लेट हो चुख है टाइम हो रहा है लग बग दस सो नो वरीस अट लिस्ट दिन खोल चुका है सनी डे है और अगर यहां बारिश होई है तो ऑफकॉस शिमला और कुफरी में बड़ी होईगी स्नोफोल स्पेचली कुफरी में और नारकंडा बेल्ट रख यह सारा स्नो से कवर्ड हो चुका हैगा और वेजर प्रेडिक्शन भी ही थी कि वहां पे लिख रख अबर पाइक्स अभी मैं अपना फ्रेंड का वेट करना हूँ एक्चली वह मेरा वेट कर रहा है पेट्रोल पंप में गुरी पाजी आज की वीडियों होने वाली है बहुत एडवेंचर से भरी हुई स्नो में आपको मैं बताऊंगा कि बाइक चलती कैसे आपको भी एक्सप है मुझे जाना है लेफ्ट फिलाल पंप की साइड तो गाइज हेर इस दी गुरी पाजी यह देखिए औरेंज द्यूक के साथ हांजी की आल है अर्ण इंटालेट बाई अर्ण इंटालेट मैं दर चपेड़े मारू आठ के साड़े नौ किस ने किये आठ वजे के साड़े नो तूने किये ना पहले हां अब बेटा कब से फोन कर रहा उठाया नीथा अपने तीन देश्ट नंबर नंबर गल्द कैसे हो सकता अबसे गुरी पाजी मेरे फैलो राइडर तो अभी हम करने वाले जबर दस राइड और अपनी पैकिंड पूरी हो रखी है अभी बताते हैं इसमें क्या क्या है तो गाइज यह देख सकते हो हमारी दो बाइक्स यह के टिम 390 और एमोजो 300 और हमारी त्यारी देखिए दोनों के विटेरा का 65 लेटर का सैडल बैग बहुत अच्छी कपेस्टी है इसकी अच्छा वेट है इसके साथ रेन कवर भी आता हुई और और क्या बताना था है और यह है मेरा राइनक्स का टैंक बैग इसमें सारी इमिजेट चीज़ें जो मुझे लाइक मेरे मोबाइल चार्जर म मैंने अपना वालेट इसमें रखा है और क्या दिखा हूं क्या क्या रखा है एक चीज दिखाता हूं स्नो राइड के लिए स्पैशली होती है यह देखिए स्नो स्पाइक्स जो शूज में लग देंगे स्पाइक्स तो यह मेरा राज अभी एक पेर है एक इन भाईसाब को देना पड़ेगा अब इससे क्या होगा इससे फाइदा क्या है अभी जब जब जाकर दिखाऊंगा इसे प्रैक्टिकली थोड़ा सा बता देता हूं इसको शूज में लगा लेंगे एक लेफ्ट राइड में राइड तो में रियर पर एक यूज करनी है स्नो में फ्रंट क्यूप्रेंट है यह मैं चाहिए था इसके लावा मैंने भी चेन लिव रख रखा है सीवन सीटू बैक के अंदर है मेरे पास छत्री है रेन कोट है यह मेरे अलबो गाट है नीगाड मैं लगा रखे है और बान में लगांगा यहां गर्मी बहुत है अभी दूप निकल स्पेक है चलते हम सब कुछ लेके हैं सिर्फ एक चीज़ार मिसिंग है वो है हवा वाला पंप और पंचर किट बढ़ा भी चलते हैं यह कब से फोन में घुल जा हुआ है भाई चले लेट हो रहे है ओ लेड़ी अगा अगया ओ रेट फाइनल हो रहे है बाई सुन रहे हो कपड़ा बड़ा जवड़ा से लाए रंगीन बड़ा रंगीन हो रहा है तो है रंग रंगले तो गाइस अभी चलते हैं आगे आगे दिखा तो आगे बात करेंगे रस्ते के बारे में थोड़ा और क्या भी ट्रैफिक गरा का सेन्यारियो रहेगा वो भी पूरा दिखाऊं है यहां से शिम्ला काल का हाइवे में तो यहां से शिम्ला है लगबग 80 किलोमेटर तो हमें लग जाएंगे अगर आप नॉन स्टॉप भी चलते हैं तो कम से कम दो से सवदो घंटे मलों एक नॉर्मल स्पीड में लगते हैं बाइक में गाडी में तोड़ा जाए टाइम आपको शिम्ला एंटर से मिलेगा ऐसी दो चाज अगा आपको ट्रैफिक में सकता है तो बट बाइक्स में थोड़ा एजी रहता है इसपेशली टूरिस्ट का जब सीजन होता है जब सीजन चल रहा है आप मेरे सामने देख से काफी गाड़िया जा रही है और इससे पहले ब पाजी रहे हैं पिछे पर नहीं क्या कर रहा था वह और गाइस वह देखिए सामने आप बादल देख रहे हैं वह है कसॉली की हील्स सो जहां मुरहते हैं पंचकुला से वहां से कसॉली है हार्ड़ी 55 किलोमेटर और यह साथ ही में शिमला हाईवे लगता है सो अपनी जनरली वीकेंड ड्राइब जो है बहुत अच्छी रहती है हिल्स साथ में लग जाता है बहुत फन रहता है और यहां पर काफी ऐसे चोटे-चोटे स्पार्ट्स हैं जो आप एक्स्पोर कर सकते हो मेरी एक लिस्ट है वीडियो की उसको आप देख सकते हो कसॉली ह और उसके आसपास की सारी मैंने मोस्टी जो जहां वाटरफॉल है नदी है एक हाई हिल्स क्लिप्स ऐसी जगर सारी एक्सपोर कर रखी है वीडियो को बनाऊंगा मैं दो पार्ट्स में एक जो प्रॉपर तूरिंग वाली वीडियो होईगी जहां से मैं निकला हूँ अपने करते हैं कुछ ट्राइवल को एंजोई साथ में म्यूजिक के साथ सो लेट्स गूज़ आइज यह देखिये सामने अटल टनल की कॉपी एक और टनल यह देखिये सामने सोलन में निकला है हम सामने यह है यह है न्यू टनल तो गाइज यह देखिये गूरी पाजी का पिछे चलने का मेरा हाल यह पिछे चल रहे कब से यह जो पेंट कर रखे रहे हैं सब मैंने यह एनको तो मेरे थोड़ा गाइब रखने में वैसे भी गोप्रो भी हो गया इसको करना हो नो गाइस यह दिखिये चोटी छोटी सी बिल्ली प्यारी जाबागी भागी अथ यह वड़ी सही चडी ते रहे है हम की अचिछे जड़की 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 चल हमारे साथ इनBER प्यारी है यर दो कि तो ओ दो तो जड़ारी है यहार देखिए अ गैज यह देखिए यह आज जाएगी साथ हमारे यह एसी रही है किटी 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 ले आजा ओ मेरे आगी अब मेरी वीडियो नहीं है बड़ाई वीडियो सा गाइस यह देखियो वरी किटी जो हमारे साथ जारी है शिवला अरे यार ब्यूटिफुल चल चले शिमला चले शिमला है किटी अरे ब्यूटिफुल यार केल रही है, पिक लिए एक साथ एक फोटो, फोटो लिए फोटो, अल्टीवेट, जा आजा, निचे, निचे उतर, चलो, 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 उतर जा, उतर जा, किटी उतर, और निचे उतर दे, चलो, वेरी नाइस, चलो, बहुत बढ़िया दाया, मज़ा आ रहा, किटी हैर, खेल के, जूस पीके, और चलते हैं, आगे, So guys, let me present you, the queen of the hills, Shimla, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, भी बिल्कुल स्नो नहीं है, आज डेट है, बारा दिसंबर, और कोई ऐसी साइड में भी स्नो नहीं किर रखी, तो, I don't think, यहाँ पे स्नो फॉल भी स्टार्ट भी हुआ है, सीजन का फर्स स्नो फॉल भी नहीं हुआ है, मेरे कहाँ से, बट कुफरी में हो चुका है, और यह नहीं यहाँ से, जो आपको लिफ्ट लेनी पड़ेगी, यहाँ से देखिये व्यूव, यहाँ से देखिये व्यूव, यह देखिये जबरदस्त व्यूव इस जगह पर आकर ही लंच करेंगे, और सामने जो सड़क जा रही है, वह कुफरी की और सामने स्नो बड़ी थी, भी हमने जाना है, यहाँ से आगे, आगे रिखाता हूं और सुनो, गाइस हब कर लिया है, हमने ब्रंच अपना, और नाव वी आर ओफिशली इन कुफरी, और स्नो स्टार्ट हो गी है, यह साइड में पड़ी है सनो, पड़ी एक गंदी वाले सनो है, इसके साथ हम खेल नहीं सकते, अब हमें थोड़ा स्लो चलना पड़ेगा, कि जब इस जो गिरती है, तो उसके बाद कहींना की बलैक आ Bayern चुपी बाती है, तो उसको इस पर टूवेल तो इसलिए थोड़ा थ्यान लखना पड़ेगा यह देखिए कुफरी वैसे आप देख लेए कि हल्किल की सनू तो सब जगा है मुलना ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फेड़ वे हो गया यहां पर एक साइन बोड़ा कुफरी का तो वहां जाके एक बाइक किया तो फोटा बनता है यहां रहते हैं फोटा परसने कुछा तो वह देखे सामने शिम्ला कुफरी बोड़ गिरिया मत इस फोटो लेने के लिए मैं यहां पर आया हूँ और इसका मैं बनाऊंगा थम्नेल आप लोगों के लिए यहां पर कुछ फोटोग्राफिक करने के बाद जैसे अभी आपने देखा हमने लिए कुछ बढ़िया बढ़िया से शॉट्स अपनी मेमरी के लिए हम जा रहे हैं नार कंड़ा और वहां विलिए इस से ज़्यादा सुनु आप यह देख रहें आप यह फिसलने वाली सारी स्नौ वे कवड़ है अरे वाह यह उटल साथ में एपल ब्लॉसम यहां में एक वाद स्टे किया है और पूरे इसके रस्ते से स्नौ ही स्नौ यहां से खड़के एक फोटो लेते हैं फिर बढ़ते हैं आगे आगे आएगा ठ्याउग अब हम पहुंचने वाले है नारकंडा लगवग 10-12 किलमेटर और और इसके बाद यहां देखेंगे अपने लिए कोई बढ़िया सा होटल जहां से हो बढ़िया व्यू और हमें मिल सके बाउन फायर और यह दोनों चीजों का कॉम्बिनेशन के लिए यहां पर भी अच्छा विटल देखना पड़ेगा लेट सी तो काईज नाव वी आर इन नारकंडा और आप देख सकते हो स्नो ही स्नो तो काईज जैसे मैंने पहले पिताया आज डेट है बारा दिसंबर दो हजार बीस और दो हजार बीस की यह है अपनी सेकेंड स्नो राइड पहली थी मनाली वे औ और आज है हम कुफरी नारकंडा शिमला राइड पे तो कुफरी पे इतनी स्नो नहीं थी बढ़ यहां पे देखो ठीक ठाक स्नो अपड़र किया और ठंड भी एक नंबर वाली होगी है ठंड है भाई साब ठंड है सो गाइज यह थी कुफरी टू नारकंडा की राइड और हमारा हो गया है डेवन अल्मस्ट कम्प्लीट और यह एंटरिंग में मार्केट आफ नारकंडा हेर भी को तो यह है में नारकंडा और यह गाड़ी फिस रखी है असनों में गाड़ी का चक्का घूम रहा था यह देखिए में नारकंडा और और वह रहा सामने हाटू पीक सूप ही लाता वाला सूप यह सामने नागी ढापा सेंस नाइंटें फिफ्टी तो हंजी गाइस पाइम हो चुका है लगबक साड़े च्छे और अभी हमें नारकंडा में तो हमने यह होटल रूम मिला है हमें रिखाता हूँ रूम यह देखिए इस आवर रूम फर तो नाइट शुरू होते ही खता हो जाता है बट दो बंदों के लिए बहुत है और हमने ही ट्रेंस से ले लिया है जिसके एक्षा चार्जिस आपर देने पड़ रहे हैं यहां से व्यू है सामने है हाटू पीक मंदिर के पाड़िया मैं सु सामने है कि नौर की पाहड यहां और इस सारे जैसे घर बड़े सारे गहर है पाहड में यहां से व्यू दिखाओं को सु आज अब ही जा रहे हैं कुछ खाने पेने को इंदजाम करने हैं वाकि सुबर लेता हूं यहां से द्रौन शॉट और आपको दिखाता हूं एक्जेक् यह लगबग लगा लो दो डिग्री टेंपरेचर है रात को जाने वाला है माइनस में मिलते हैं मॉर्णिंग में एक जवर्दस व्यू के साथ अब तक के लिए अब आप सो गाइज यहां से देखिए गैलरी से हमारा व्यू और वह देखिए सामने किन और की पहाडिया आज विल्कुछ सनी डे है तो आप देख सकते हैं कितनी क्लीर दिख रही है यहां से पूरी बर्फ से जैसे बच पर में ड्राइंग्स करते थे